नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नवीता और आप देख रहे हैं Paradise Rabbit Farming आज हमारे साथ मुझूद है Rabbit Farming Paradise Rabbit Farming के ओनर राजेस जी आज हम उनसे बात करेंगी कि कैसे वो Rabbit Farming को किस मकाम से कहां तक लेकर आए हैं नमस्कार सब्सक्राइब आप Rabbit Farming के बारे में क्या कहना चाहें Rabbit Farming के बारे में यह कहना चाहूंगा कि हम लोग पिछले सड़े तेरा से चोदा साल हो गए हमें Rabbit Farming का काम करते हुए और Rabbit Farming जब हमने की थी मैंने पहले भी बहुत सारे इंट्रीज में भी बताया है कि च्यार पांसो किलोमेटर के एरिया में कहीं Rabbit Farming नहीं थी जब मैंने काम शुरू किया था और जब मैंने काम शुरू किया था तो लोगों के अंदर किसी भी तरीके का इसके अंदर क्रेज नहीं था कि क्या Rabbit Farming है क्यों आप कर रहे हैं तो ऐसे मुझे लोग मिस्गाइट भी करते थे आके कि आपने गलत काम कर लिया है आपको पोल्टरी करना चाहिए था गोटरी करना चाहिए था पिगरी करना चाहिए था लेकिन मुझे उनकी बातों में कुछ ज्यादा ठीक नह समझा है कि इसमें क्या-क्या मायनस पॉइंट है क्या प्लस पॉइंट हैं कहां यह बिकेगा कहां इसकी मार्किट है तो मुझे लगा की पहले हमें लगता था कि जब काम शुरू किया कि उसकी कोई महर्किट ही नहीं है को इसizer değ demand होभी हुआ को बाद में मुझे समझ में आ तो बाद में दीरे-दीरे इसकी समझ आने लगी कि मीट के लिए भी यूज होता है और इस परकार से दीरे-दीरे हम इस काम को बढ़ाते चले गए फिर बाद में हमने कुछ साल तो हमने खुद किया है तो बाद में हमने फिर फारम भी ओपन करवाने शुरू कर दिये क्योंकि कि हमारे माल की रिपार में फूल बिल नहीं होती थी तो हम इस लाइन में ट्रेडिंग लाइन में हम आगे थे घान सकती हूं कि आपने गोफ़न के साथ कैसे टाइब किया यह मतलब आसानी से होगाए क्या आपको कोई मुश्किल है की सामना करना पड़ा था नि देखिए तो गोर्मिट आपको मदलब पैनल पर लेके आती है दरवाइज लें क्या मैं जान सकती हूं सर कि आपका जो पैरडाइज वैबिट फार्मिंग का काम है कहां कहां चल रहा है किन स्टेट में चल रहा है और कितना चल रहा है देखिए कंपनी के सड़े 900 से ज्यादा फारम है औ वेश्ट बंगाल गोवाँ तो तक्रीबन तक्रीबन सारी स्टेट हैं हमने कवर की हुई है और तक्रीबन सड़े 900 से ज्यादा कंपनी के पास फारम है मैडम आपके पास सब कितने किसान आजाते हैं रैबिट फार्मिंग के लिए आप उनको कैसे गाइड करते हैं महीने में हमारे पास दो ट्रेनिंग हम लोग रखते हैं लेकिन रूटीन से कम से कम भी 10 फार्मर डेली हमारे पास आते हैं विजिट करने के लिए अगर हम वीकेंड की बात करें सेटरे संडे की तो हमारी 20-30 फार्मर पर दे मलब जैसे मैं सनिवार और संडे की बात करूं तो जो पर बाद करेंब हमारी जो ट्रेनिंग होती है थो यह लेकिन लेकिन अगर बेचा हमारा बहुत छोटा है तो हम दो दिन के उसको कवर पर गएSwag अगर बढ़ा है तो हमारे तीन से फांस दिन पूरे लगते में एक पैसमें कितने कि साना आप ले तो सो ne लेते हैं और मैक्सिमम फिप्टी लेते हैं एक बैच के दर आपने जब यह शुरुआत की तो क्या आपको भी कोई दिक्कते आई थी हाँ बहुत दिक्ते आई थी जब आमने शुरुआत की थी क्योंकि मैंने पहले भी बताया है पहले यह प्राइवेट सेक्टर में काम नहीं होता था तो जहां से भी हम लोग खर्वोष को खरीते थे यह वो गोर्मिक से खरीते थे या जो सरकारी संस्तान जासे अवीकानगर आजस्तान के अंदर है तो आप जैसे वहां जाते थे हम जो बेसिक चीजी थी वो बता देते थे वो लेकिन वो बाई बैक नहीं करते थे वाई वाद देखने के बाद जैसे वह उनको देखते थे संबालते थे मैं तो पहले में था तो आज इसी लाइन में जाद आपना टाइम काम से 2 अनियांत इस परकार से हमने आज हमारे तीन खुद के ब्रीडिंग सेंटर है एक हमारा हर्याना का स्टोक सेंटर है ब्रीडिंग सेंटर की मैं जो बात करता हूं आप से कहता हूं जिसे हैदराबाद गोवा वेस्ट बंगाल हमारे ब्रीडिंग सेंटर है और हर्याना के अंदर हमारा स्टोक करता हूँ उसका उसका करके जिसे यहां जितने फारम खुलते हैं तो जो वेश्ट बंगाल गोवा या घदराबाद से हम लोग माल मंगाते हैं पहले अपने संटर पर स्टोक करते हैं फिर आगे सप्लाइब करते हैं लोग और ऐसा ही बाइबाइबेक में पहले मैं हर् क्योंकि ओफिसल जितना वरक है हमारा हर्याना कुरक्षेतर और डिस्टिक जीन्द के अंदर दो जगे हमारा ओफिसल वरक चलता है कुरक्षेतर हैड ओफिस हमने बनाया हुआ है ओफिस वरक होता है हमारा और डिस्टिक जीन्द के अंदर गाउं डाठरत के अंदर जीन्द से अधरवाई हमारा जो एक ट्रन अवर की हम बात करें तो एक बहुत अच्छा इसके अंदर हमारा एक ट्रन अवर है मैं ज्यादा उसको कलियर नहीं करना चाहूंगा तो बहुत ही एक अच्छा मारा एक श्मिन क्या कभी ऐसा भी हुआ है कि सेलिंग ना हुई हो नहीं कभी ऑना श्राइंका पिंजार होता है इसके वरे में आप क्या क्या कहना चाहेंगे पींजरा हम लोग हुए मंदर ऑपना चाहर का आया गजिसंगा शित्रन का हम लोग एक बिल्चत को सदो यह जियन क charities रहता तो इसस्वरकरत यह आप प्लैन पोरशन कर दो करें हम लोग फीडिंग का होता है किस फीड के अ फीड के अंदर कितना प्रोटिन होता फाइवर कितना energy कितनी ठीक है ये सारी चीजे हम लोग training के टाइम में farmer को अच्छी से गाइड करते हैं और बाद में भी जैसे restriction कोई प्रोब्लम आती है तो उसको हम सोट आउट करते हैं कि इस फ्रकेस के नسल को बोलते हैं हम ब्रेल्र हईविड और साथ में नसल को बोलते हैं अंगोरा आपका जो हीली इस तर जो रहता है चाहां थंडा होता है उसमें पाया जाता है ब्रेलर हाइब में 6 नसले होती है जिसको हम बोलते हैं शोवी चिंचला ग्रेजाइंट न्यूजिलेंड वाइट डच ब्लैक के लिफोर्निया इसमें से चार नसले सन क्राइंट है सबस्काल रहता है जिसकी झाली करते हैं ऐसी कोई बात नहीं है क्योंकि है एक फिल्बावरी चिंचला को रख लीजिएगा या फिर साथ की साथ नसले एक में रख लीजिएगा कोई ऐसी फराइब सबसे महंगी नसल कौन सी होगी निस सबकी बराबर रहती है सिर्फ फरक यह रहता है कि अंगोरा की सिर्फ वून इस्तेमाल होती है ब्रेलर हाईवेड रैबिट की वैक्षिन के लिए, रिसर्च के लिए, मीट के लिए परपस में काम आता है सर एक खरगोश की किमत कितनी हो सकती है? देखिए एक खरगोश की किमत नहीं लगती है जैसे दो किलो का खरगोश होगा तो डाइ सो रुपे के लिए, या फिर उनसे कोई बिमारियां हमें लग सकती है? नहीं, रैबिटरी में कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कोई भी बिमारी रैबिटरी के अंदर आएगेगी तो वो इनसान को भी लगेगी, कभी ऐसा नहीं होता है क्योंकि रैबिट जो है इनसान से 80% मिलता हुआ एनिमल है के अगर खर खुष के अंदर विमारी की बात करूं तो खरुष में कभी भी कोई बिमारी नहीं होती है काईदे से लेकिन आपका फीड के अंदर प्रोटिन की मातरा एनरज्य फाईवर बराबर होना चाहिए और साफ सपाइ बहुत अच्छी होनी चाहिए उसको कोई टोनिक की जरूरत नहीं, कोई मेडिशन की जरूरत नहीं है जब आपकी फीड बराबर नहीं होगी, उसको डाइजेशन सिस्टम में प्रोबलम होगी उसको हीट आने में प्रोब्लम होगी, मेटिंग प्रोपर से नहीं होगी, बच्चे प्रोपर नहीं आएंगे तो आपको किसान को लगता है कि नहीं इसके अंदर बहुत सारी बिमारियां है ऐसी कभी भी रैबिटरी के अंदर बिमारी नहीं है लेकिन उसका फीड का जो फार्मूला है वो एक्चूल में सही होना चाहिए तो आपको कभी भी प्रोपर बोडी बेट आएगा प्रोपर ली क्रोसिंग होगी सब कुछ परवर चलेगा खरगोशों की मेटिंग के समय क्या कोई दिक्कत आ सकती है सर नए जी कभी कोई दिक्कत नहीं आती सुबह सूर्य ओदे होने से पहले आप मेटिंग कराएए ठंडा मोसम हो और इस्टर्बेंस कम हो तो जो मादा प्रेगनेंट होती है जब वो कितने खरगोष पैदा करती है और कितने उसमें से मतलब जिन्दा रहते हैं क्या उनको दिक्कत आती है क्या उनका सही होता है देखिए मादा खरगोस जब भी मैटिंग के लिए मलब त्यार है और हम मैटिंग उसकी करवा देते हैं तो तकरीबन 28 से 32 दन का डोरेशन होता है मादा का बच्चे देने का दो बच्चों से लेके 12 बच्चे तक देने की समता रखती है फिमेल अपने अब मरने की दर में क्या किसी मादा ने चार बच्चे दिये और किसी मादा ने बारा बच्चे दिये हैं जिसने बारा बच्चे दिये हैं तो आप उसको विदिन टू डेज के अंदर अंदर दूसरी मादा के नीचे आप सिप्ट कर सकते हो तो उसको सिप्ट करने से क्या फाइदा मिलता है आपको कि उसके बच्चे ज्यादा थे, उसके बच्चे कम थे, तो बच्चे सभी जिंदारांगे, अगर ऐसा नहीं मलता आइक सभी बच्का नहीं धी, गड़ना नहीं भिभता चाहिए को, कोई खाना अलग नहीं होता है नए जन में बच्चों का क्योंकि 12 दिन पे बच्चों की आंग खुलती है उसके बाद दाने और पाने पर बच्चा आता है 12 दिन तक तो वो feeding पे ही रहेगा वैसे तो 27 दिन तक रहता है feeding पे मा के साथ लेकिन आग खुलने के बाद दाने और पाने पर खरगोश आ जाता है जब खरगोश को इधर से उधर ले जाया जाता है तो उनके परिवहन का उनका कैसा होना चाहिए देखिए मैं सबसे पहले कहना चाहूँगा कि अगर गर्मी का वो समया है दूप का वो समया है तो दूप के समय कभी भी रैबिटरी को मलब रैबिट को ट्रांसपोर्ट ना करवाएं ठंडे मोसम में ट्रांसपोर्ट करवाएं और कोशिस होसके तो रात को यह सुबह जल्दी सर आप लोगों को रैबिट फार्मिंग के बारे में और क्या बताना चाहेंगे बस मैंने तकरीबन तकरीबन आपको जानकारी दे दी है और कोई इसके अलावा और जानकारी हमारे पास चाहता है हमारे यूटूब पे वेफसाइट पे www.paradiserabitfarm.com और दूसरा में मेरा contact number is 9466419455 तिसरा मैं कहना चाहूँगा किसानों को कि जितने भी मेरे किसान भाई हैं बहूत सारे रैबिट फार्मिंग करना चाहते हैं या पोल्टरी फार्म करना चाहते हैं हम लोग शिरफ रैबिटरी की जानकारी देते हैं और रैबिटरी में मैं यह क पर बैखा या अपनी जगह पर बैठा है और शिरफ कंपनी से ना पता करके उसके आजू-बाजू में जुरूर पता करें की आदमी कैसा है उसका फ्यूचर क्या है और कितने टाइम से वह काम करता है क्योंकि रबिट फार्मिंग को बदनाम किया जा रहा है बहुत सारी कंपन झाल